राधे राधे दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं आलू और parwal ki bhujiya, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और थोड़ा सा हींग, मिला देंगे इन सभी को। अब हम इसमें एक बड़ा प्याज काट कर डाल देंगे। प्याज को मैंने इसे लंबाई में कट किया है। दो से तीन हरी मिर्च को बारीक काट कर डाल देंगे, मिला देंगे इन सभी को और प्याज को गोल्डन फ्राई होने देंगे। तो देखिए यहाँ पर प्याज गोल्डन फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें एक बड़े आलू को ऐसे लंबाई में कट करके डालेंगे, मिला देंगे आलू को अच्छे से इसमें। अब हम इसमें परवल डाल देंगे। तो परवल को मैंने ऐसे लंबाई में कट करके डाला है, आप चाहे तो गोल शेप में भी इसको कट कर सकते हैं। मिला देंगे परवल को अच्छे से। ये बिना मसालों की बनने वाली भुजिया है, जिसमें सिर्फ नमक और हल्दी का इस्तेमाल करेंगे हम। अब इसको अच्छे से मैंने मिला दिया है। अब इसको ढककर सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए सात से आठ मिनट बाद मैंने यहाँ ढक्कन हटाया है, काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है ये। तो अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो मसाले में मैंने सिर्फ नमक और हल्दी का इस्तेमाल किया है। तो स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हम इसमें हल्दी डाल देंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अगर आपको तीखा नहीं पसंद है तो आप लाल मिर्च ना डालें। मिला देंगे इन सभी मसालों को अच्छे से। अब इसको वापस से ढककर चार से पाँच मिनट के लिए फिर से पका लेंगे। तो पाँच मिनट बाद मैंने वापस से ढक्कन हटाया है। मीडियम फ्लेम पे इसको मैंने पकाया। तो देखिए यहाँ पे आलू और परवल अच्छे से पक चुका है। अब इसको हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए वापस पका लेंगे ताकि थोड़ा ये क्रंची हो जाए। तो देखिए ये अच्छे से पक चुका है और क्रंची भी हो चुका है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। राधे राधे।